भारतीय रेल के लिए काम करने वाली कंपनी रेल विकास निगम लिमिटेड के फ्यूचर को लेकर शेयर मार्केट में RVNL share price target 2024, 2025, 2026, 2030 तक क्या होंगे इसकी जानकारी। RVNL share price target 2024। Company का कुल मार्केट कैप पचास हज़ार नौ सौ सत्तावन दशमलव आठ नौ करोड़ का है और कंपनी के ऊपर छः हज़ार चार सौ तीस दशमलव एक नौ करोड़ का कर्ज भी है, जिसे कंपनी भविष्य में धीरे धीरे कम करती है। तो साल 2024 में इसका पहला टारगेट आपको तीन सौ रुपये और दूसरा टारगेट तीन सौ पचहत्तर रुपये तक जा सकता है। RVNL share price target 2025। Company ने रिटर्न के मामले में बम्पर रिटर्न करने वाला स्टॉक साबित हुआ है। कंपनी में पिछले तीन साल में सौ प्रतिशत के रिटर्न, तो पिछले एक साल में कंपनी में तीन सौ बयालीस प्रतिशत के शानदार रिटर्न दिए हैं, जिसके तहत साल 2025 तक इसमें पहला टारगेट आपको चार सौ रुपये और दूसरा टारगेट चार सौ साठ रुपये तक जा सकता है। RVNL share price target 2026। Company के प्रमोटर्स की होल्डिंग बहत्तर दशमलव आठ चार प्रतिशत की है, जो काफ़ी अच्छी है। भविष्य में कंपनी है इसमें होल्ड रखती है। तो साल 2026 में इसका पहला टारगेट आपको पाँच सौ रुपये, दूसरा टारगेट पाँच सौ पचहत्तर रुपये तक जा सकता है। RVNL share price target 2030। Company के पाँच साल पहले मार्च 2019 में दस हज़ार सात दशमलव शून्य सात करोड़ के नेट सेल्स थे, जो पाँच साल बाद मार्च 2023 में बीस हज़ार दो सौ इक्यासी दशमलव पाँच सात करोड़ के हो गए। मतलब कंपनी ने डबल ग्रोथ पाँच साल में हासिल की है और आगे भी ऐसी कंपनी ग्रोथ करती है। तो साल 2030 में इसका पहला टारगेट आपको चौदह सौ रुपये और दूसरा टारगेट सत्रह सौ रुपये तक जा सकता है। RVNL share की मजबूती। कंपनी की प्रमोटर्स की होल्डिंग बहत्तर दशमलव आठ चार प्रतिशत की दर्ज है। कंपनी के पास एक हज़ार आठ सौ नौ दशमलव चार छः करोड़ की फ्री कैश भी मौजूद है। पिछले एक साल में तीन सौ बयालीस प्रतिशत के शानदार रिटर्न प्राप्त करके दिए हैं। कंपनी के पिछले तीन साल का प्रॉफिट सत्रह प्रतिशत का दर्ज है। RVNL share की कमजोरी। पिछले तीन साल का रेवेन्यू ग्रोथ ग्यारह प्रतिशत का दर्ज है, जो कम माना जाएगा। कंपनी के ऊपर वर्तमान में छः हज़ार चार सौ तीस दशमलव एक नौ करोड़ का कर्ज है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।